पिछले कुछ दिनों से जो दिल्ली के पिछले दो दिन से हालात शांती विवस्था के खराब होते जा रहे हैं दिल्ली के कुछ हिलाकों में खास कर पूर्वी दिल्ली में वो बहुत ही हमारे लिए चिंता का विशे है सभी दिल्ली के लोगों के लिए चिंता का विशय है और मेरी दिल्ली के सभी लोगों से अपील है कि कृपया शांती बनाए रखें जिसके जो भी मामलात हैं जिसके जो भी मसले हैं सभी मसले शांती पूरवक बैठ के समाधान हो सकते हैं हिंसा से किसी का कोई समाधान निकलने वाला ना इस तरफ का समाधान निकलेगा ना उस तरफ का समाधान निकलेगा तो मेरी सभी लोगों से हाठ जोड की अपील है कि सब लोग शांतिय विवस्था बनाएं रखें एक पोलिस वाले की एक हैड कॉन स्टेबल की मौत हो गई कुछ पुलिस वाले गायल हुए हैं इसक हमारी दिली के लोग हैं हमारी देश के लोग हैं Refs टो जैसे जैसे अगर हिंसा बढ़ती है तो कल को किसी का भी नमबर आ सकता है वो भी कई न किसी परिवार के सदैस से थे जिन लोगों की मौत हुई तो यह अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों के घर जल गए वो अच्छी स्थिति नहीं है जिन लोगों के दुकाने लुट गई वो अच्छी स्थिति नहीं है जिन लोगों की गाड़ियां मोटर साइकल चली गई जल गई वो अच्छी स्थिति नहीं है और इसमें सभी लोगों का नुकसान हो रहा है कल को आज किसी का हो रहा है कल को किस लाएक आये थे और सभी senior offices थे concern departments के और जो उसमें निकल के आया वो ये कि एक तो hospital authorities को सबको आदेश दिया गया है कि वो मुस्तेदी से काम करें सभी hospitals तयार रहें अगर जो भी injured लोग आते हैं उनको तुरंट अच्छी से अच्छी उनको इलाज मिलना चाहिए fire department वालों को आदेश दिया गया है कि उनको एक डिक्कती आ रही है जो affected area है वहाँ पे पहुँचने में तो police के साथ coordination करके वो लोग वहाँ पे समय पे पहुँचें सभी विधायकों का एक जो common शिकायत थी वो ये कि police का संख्यावल बहुत कम है पुलीस की संख्या बहुत कम है और नीचे पुलीस को action लेने की powers नहीं है जो local level पे विधायकों ने भी पुलीस से बात की तो वो कुछ action नहीं ले पा रहे हैं जब तक उनको उपर से orders नहीं मिलेंगे कि अगर उनको अगर कोई गलत काम कर रहा है उसको लाठी चार्ज करने की हवाई फायर करने की उनको जब तक ऊपर से orders नहीं मिलेंगे तब तक वो कोई action नहीं ले पा रहे है ये ज़रूरत है जो अभी मैं अमिच्छा जी से मिलने के लिए जा रहा हूं तो उनसे भी ग्रह करने की ज़रूरत है जो जो लोग पे शक हो हमने मैंने अभी directions दी हैं जो हमारे district magistrates हैं और SDM हैं उनको की वो मुनादी करें और peace march निकालें लोकल पुलिस के साथ मिलके और लोगों को शांत और शांती बनाए रखने की अपील करें लोकल लेवल पे peace committee meetings करें सभी धरम के लो मौजूद हों और लोकल जो जो affected areas हैं वहाँ पे मंदिरों से और मस्जिदों से सभी को शांती बनाए रखने की अपील की जाए तो चीफ सेक्रेटरी साथ भी मौजूद है मैंने चीफ सेक्रेटरी साथ से request किया कि वो पुलिस कमिशनर से भी बात करेंगे और इस पे पुलि पुलिस वालों को पावर देने के लिए उनसे अपील करेंगे